Hi everyone, welcome back to this fresh lecture, जहाँ पे three dimensional geometry chapter number eleven के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग बात करेंगे for your compartment twenty twenty three examination, जो कि जुलाई सेवनटीन को डेट फिक्स किया गया है। वीडियो शुरू होने से पहले वीआईपी मिनी का थोड़ा सा मैं प्रमोशन करना चाहूँगा। वीआईपी क्लास जो लोग नहीं ले पाए या फिर बजट उनका नहीं था one thousand rupees, V I P mini is available for only five hundred, जहाँ पे आप वीआईपी क्लासेस के पूरा entire recordings and notes access कर सकते हो, जहाँ पे I have covered eight non calculus chapters which will help you easily securing marks. कुछ techniques and short short methods मैंने बताया है for getting good marks. So let us start the important questions for three dimensional geometry. पहले direction cosines and direction ratios of a line बताया जा रहा है, जहाँ पे एल एम एन का रिलेशन बताया जाएगा, और उसके बाद direction cosines of a line passing through two points, दो पॉइंट के जरिए से अगर direction direction cosines find out करना है तो वो कैसे निकालेंगे। एक लाइन है, दो पॉइंट के जरिए से पास हो रहा है, इसका डायरेक्शन कोसाइंस। उसके बाद पी क्यू का ये डिस्टेंस वाला formula, this you can refer it from class eleven three D. और उसके बाद थ्री डी में बेसिक बेसिक इंट्रोडक्शन करके धीरे धीरे एडवांस लेवल तक जाया जा रहा है। सबसे पहले लाइन, फिर प्लेन, फिर space. These are the three steps. पहले लाइन मतलब ऐसे पॉइंट पॉइंट में जोड़ के करते हैं, प्लेन मतलब ऐसे होता है, और थ्री डायमेंशनल स्पेस मतलब ऐसे पूरा थ्री डी में आ, हमारा एक्स वाई जेड एक्सिस में कैलकुलेशन हो रहा होगा। एग्जाम्पल टू को मार्क कर लीजिए। थ्री डी में कुछ कुछ टॉपिक्स डिलीटेड है, जैसे angle between line and a plane वगैरह, आ, वो सारा चीज़ें, तो no need to study about that. Latest N C E R T book को फॉलो करना, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हो एन सी ई आर टी के वेबसाइट से या फिर हमारे Telegram Channel से, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मिल जाएगा। एग्जाम्पल टू को मार्क कर लीजिए। This is important question. Direction ratios, if a line has direction ratios दिया गया है, डायरेक्शन कोसाइंस निकालिए, तो number divided by under root इसका magnitude two square plus minus one का स्क्वायर प्लस माइनस टू का स्क्वायर करके आप निकाल सकते हो। Then आगे बढ़ते हैं तो example number four is important here. Example number four आपने मार्क कर लिया तो एग्जाम्पल नंबर फाइव को भी मार्क कर लीजिए। These two are important. आगे चलते हैं तो एक्सरसाइज इलेवन पॉइंट वन में आके हम लोग पहुंच जाते हैं। एक्सरसाइज इलेवन पॉइंट वन में पांच ही क्वेश्चन है, छोटा सा एक्सरसाइज है। वन, फोर एंड फाइव, ये तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क कर लीजिए। आगे चलते हैं तो equation of a line in a space, तो यहाँ पे equation of a line through a given point and parallel to a vector, मतलब एक पॉइंट है, इसके ज़रिए से वो एक लाइन पास हो रहा है और एट the same time वो और एक वेक्टर के साथ पैरेलल है, तो उसका इक्वेशन क्या होगा, ये लाइन का इक्वेशन क्या होगा, आपको फाइंड आउट करना है। थ्री डी में रहेगा, r bar equal to a bar plus lambda b bar, this is basically lambda.
उस बेसिस में हमारा कैलकुलेशन हो जाएगा। बहुत इजी है। मैं आपको और एक टिप देना चाहूँगा, whenever you are studying vector algebra keep this in mind कि आप कार्टेशियन फॉर्म और वेक्टर फॉर्म दोनों को साइड बाय साइड लेके चलो, but master any one of them. जैसे कार्टेशियन करते हो तो कार्टेशियन में सारा फॉर्मूला को यूज करो, at the end you can convert it into the vector form जो आपको पूछा गया होगा। या फिर वेक्टर का फॉर्मूला आपको याद हो रहा है तो वेक्टर में करते जाओ और लास्ट में जाके आप उसको कार्टेशियन में कन्वर्ट कर लेना। वो कन्वर्जन सीख जाओ, बाकी फॉर्मूला एक तरीके से करते जाओ। जैसे r bar equals to a bar plus lambda b bar, this is the formula for vector. X by x minus x one by a, y minus y one by b equals to z minus z one by c, this is for Cartesian. ये और ये अल्टीमेटली सेम है दोनों, but this is in vector form, that is this is in Cartesian form. So tip from my side is always remember to Uh, mark the uh, solve the questions either in vector form or either in uh, Cartesian form, और लास्ट में फिर कन्वर्ट कर लेना। I hope this instruction is clear. आगे चलते हैं तो exercise sorry example number six को मार्क कर लीजिए, this is important example. आगे चलते हैं तो एंगल बिटवीन टू लाइंस यहाँ पे हमारा बताया जा रहा है। एंगल बिटवीन टू लाइंस के बीच में कॉस थीटा करके आप निकाल सकते हो। वेरी इजी फार्मूला, इसको रिमेंबर कर लो, या फिर if you are fine with, हाँ ये प्रॉपर्टीज काफ़ी इंपॉर्टेंट है। परपेंडिकुलर है तो a one a two b one b two c one c two, इसका सम जीरो हो जाएगा। नाइन्टी डिग्री है तो जीरो होगा तो रेशियो बन जाएगा, ये सेम इक्वल रेशियो बन जाएगा। कॉस थीटा निकालना है इन केस ऑफ वेक्टर्स, तो this is again very easy, b one dot b two divided by mod b one mod b two, ऐसे करके आप निकाल सकते हो। नेक्स्ट और हम लोग बात करें तो आगे चलते हैं इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल के बारे में। एग्जाम्पल नंबर एट को मार्क कर लीजिए, एंगल निकालना है ये पेयर ऑफ लाइंस के बीच में। Then shortest distance between two lines, ये टू लाइंस जो होगा ना, this is for skew lines, तो स्क्यू लाइंस के बीच में हमें डिस्टेंस निकालना है। तो ये डिस्टेंस वाला फॉर्मूला नेक्स्ट पेज में दिया गया होगा। Remember this formula, b one cross b two dot a a two minus a one. ये फॉर्मूला में थोड़ा सा गलती है, आपके बुक में भी शायद गलती होगा या सही होगा, correct it. This is a two minus a one divided by mod b one cross b two, ये हो जाएगा फॉर्मूला। कार्टेशियन में थोड़ा सा बड़ा है, ऐसे करके डिटर्मिनेंट निकालो, कैलकुलेट करो, सॉल्व करो, स्क्वायर रूट निकालो, माइनस करो, स्क्वायर निकालो, काफ़ी कैलकुलेशन है। यहाँ पे भी होगा ऑब्वियसली, आप क्रॉस प्रोडक्ट निकालोगे तो आप डिटर्मिनेंट करके ही सॉल्व करोगे, but it looks like simplified. यहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाओगे, बी वन सी टू किसको लें, बी टू सी वन किसको मल्टीप्लाई करें, फिर उसका डिफरेंस, फिर उसका स्क्वायर, फिर उसको ऐड, फिर उसका स्क्वायर रूट, बहुत ज़्यादा स्टेप्स हो जाएगा। But if you are comfortable you can do that, I won't stop you. आगे चलते हैं तो डिस्टेंस बिटवीन पैरेलल लाइंस, तो ये पैरेलल लाइन आइडेंटिफाई करने के लिए देखना, यहाँ पे बी बी सेम होगा, बट हमारा जो ऊपर होगा वहाँ पे B one B two, formula में देखो बी वन बी टू अलग होगा, a one a two b one b two, but here a one a two are different, but B B is similar. आगे चलते हैं तो ये पैरेलल लाइंस का डिस्टेंस का formula B cross A two minus A one divided by mod B. Important example इसका रहेगा example number ten, find the distance between these two lines. यहाँ पे देख के बता सकते हो, this one this one is same, so parallel वाला फॉर्मूला यूज होगा, that is B cross A two minus A one divided by mod B, entire का मॉड। डिस्टेंस पॉजिटिव में आता है, that's why that is mod. ये चीज़ हो गया। इसके बाद एक्सरसाइज इलेवन पॉइंट टू में आके हम लोग पहुंच जाते हैं। एक्सरसाइज इलेवन पॉइंट टू में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात करें, question number three is important, five is important, फिर सेवन, एट्थ का फर्स्ट बिट, आगे चलते हैं नाइन्थ का first bit, question number ten is important. P value X value निकालना जो होता है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं हर बार, तो ये ten is important. Twelve, thirteen, fifteen ये तीनों ही इंपॉर्टेंट है, ट्वेल्व, थर्टीन, फिफ्टीन। और इसके बाद आपके बुक में और एक टॉपिक होगा, that is the distance between, sorry the angle between line and a plane, line and plane, फिर उसके बाद टू प्लेन्स, ये सभी दिया गया होगा जो कि सिलेबस से डिलीटेड है, that's why latest N C E R T books में दिया ही नहीं गया है। तो डायरेक्टली मिसलेनियस एक्सरसाइज में हम लोग आके पहुंच जाते हैं। जल्दी से मार्क कर लीजिए मिसलेनियस एक्सरसाइज का क्वेश्चंस। यहाँ पे आपके क्वेश्चंस अलग हो सकते हैं, मे बी ये क्वेश्चन नंबर टू है तो आपको किसी और नंबर क्वेश्चन में मिलेगा। Just look at the questions, ये क्वेश्चन आपको जहाँ पे मिले just mark that question. Find the equation of a line parallel to x axis and passing through the origin, question number two is important. आगे चलते हैं, देखो इतने में ही खत्म हो गया मिसलेनियस, बट आपके बुक में लंबा एक्सरसाइज दिया गया होगा। तो question number three is important, question number four important, question number five important, मतलब ऑलमोस्ट ये पूरा एक्सरसाइज ही इंपॉर्टेंट बोल सकते हो क्योंकि लिमिटेड क्वेश्चन है यार, आपके बुक के हिसाब से ज़्यादा क्वेश्चंस होगा तो आ, बहुत कम क्वेश्चंस सिलेबस में है और इम्पोर्टेंट है, तो यहाँ पे लिमिटेड क्वेश्चन दिया है और सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। तो I hope आपको अच्छा लगा होगा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट मार्क कर लिए होंगे। हम लाइव सेशन लेंगे यूट्यूब में एक आध बार, जहाँ पे मैं आपको सॉल्व करके कुछ मिसलेनियस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दूंगा हर चैप्टर के साथ में। वीआईपी मिनी का मत भूलिएगा, अगर आपने अभी तक लिया नहीं है तो वीआईपी मिनी का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। I see you in the next chapter video, जो कि रहेगा प्रोबेबिलिटी, और प्रोबेबिलिटी में मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क करवा दूंगा। Thank you.